हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने धारा चार सौ अट्ठानवे ए के तहत एक अहम फैसला सुनाया। मामले में सुप्रीम कोर्ट के सामने सवाल था कि क्या सताए जाने के कारण ससुराल छोड़ने को मजबूर हुई महिला मायके आकर या जहां भी वह शरण लेती है, क्या वह वहां के न्यायालय में प्रताड़ित करने वालों पर मुकदमा कर सकती है? सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि क्रूर व्यवहार या प्रताड़ना के कारण ससुराल छोड़कर मायके गई या किसी और जगह शरण लेने वाली महिला धारा चार सौ अट्ठानवे ए के तहत कहीं से भी मुकदमा दर्ज करा सकती है। वहां के कोर्ट को मुकदमे को सुनने का अधिकार होगा। मुख्य न्यायमूर्ति रंजन गोगोई, एल नागेश्वर राव और संजय किशन कौल की पीठ ने रूपाली देवी बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के मामले में यह अहम व्यवस्था दी। कोर्ट ने धारा चार सौ अट्ठानवे ए की व्याख्या करते हुए कहा कि क्रूरता शारीरिक और मानसिक दोनों तरह की हो सकती है। धारा चार सौ अट्ठानवे में दी गई क्रूरता की परिभाषा के मद्देनज़र ससुराल द्वारा सताई गई महिला के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पर पड़ने वाले असर को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। शारीरिक प्रताड़ना के कारण मिली मानसिक प्रताड़ना, बेइज्जती, लड़ाई झगड़े का असर मायके आने के बाद भी महिला पर बना रहता है, जो उसके मायके या जहां भी वह शरण लेती है वहां तक जारी रहता है। उदाहरण के तौर पर अगर महिला उत्तर प्रदेश या बिहार के किसी शहर की रहने वाली है और उसकी शादी दिल्ली में हो जाती है, तो ऐसे में ससुराल वालों द्वारा प्रताड़ित किए जाने के बाद यदि वह अपने मायके में शरण लेती है तो वह अपने ही शहर के न्यायालय से सताने वालों के खिलाफ धारा चार सौ अट्ठानवे ए के तहत मुकदमा कर सकती है। कानून से जुड़े ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं एक और नए वीडियो में ऐसी ही उपयोगी जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।